Hello, good morning, and this is Dhirendra Kumar. Just you are watching our YouTube channel English by DS. Guys, आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं टाइम एंड टेंस से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स के एमसीक्यू। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन वाइज करके, ध्यान से देखेंगे, कोशिश रहे कि भाई आप भी इस क्वेश्चन को आंसर कर सके। तो मूव करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें आप देख सकते हैं सामने में आपका क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पे लिखा है कि have you ever dot dot abroad. तो आपको क्या लगता है कि हैव यू एवर ब्लैंक में आप क्या भरेंगे, बी, बीन, गो, हैव। तो देखिए आप खुद से सोच सकते हैं कि हैव अ फैमिली है और हैव अ फैमिली के बाद में आने वाला वर्ब हमेशा वर्ब थ्री होता है। तो वर्ब थ्री के लिए हमें बी तो बिल्कुल भी नहीं सर, एक बीन है, एक गो है और एक हैव है। अब बी को देखेंगे तो भी वन है, बीन ही एक ऐसा यहाँ पे वर्ड है जो भी थ्री के तरीके से रिप्रेजेंट हुआ है। तो चलिए पहला हमारा ऑप्शन सही हुआ B, B is the right answer. Okay guys, आप समझ सकते हैं कि बी यहाँ पे राइट आंसर कैसे हुआ। ओके, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और हमारा दूसरा क्वेश्चन है इसका बी। ओके, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है कि she is dot dot at the moment. She is, is अपने आप में एक बी फैमिली है और बी फैमिली के बाद में आने वाला वर्ड हमेशा क्या होता है, तो हमेशा उसके बाद में आने वाला वर्ड भी फोर होता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा B four means praying. Okay, कैसे हुआ सर? तो एट दिस मोमेंट एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा एडवर्ब है जो अपने बाद में हमेशा क्या यूज़ करेगा भाई, तो अपने बाद में आने वाला वर्ड को हमेशा बी फोर के तरीके से यूज करेगा, कॉन्टीन्यूस फॉर्मेट में यूज़ करेगा। तो यहाँ पे हमारा सही जवाब होगा प्रेइंग। चलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है I always dot dot before bed. I always dot dot before bed, क्या लगता है आपको? Reads, read, reading, none of these. चलिए हम आपको आंसर बताते हैं कि भाई यहाँ पे रीड्स होगा या रीड। देखिए अगर ऑलवेज है तो इसे तो साफ साफ पता चलता है कि आने वाला वर्ड कभी कॉन्टीन्यूस टेंस में जा नहीं सकता, यानी कि नन ऑफ दीज की बात करें या रीडिंग की बात करें तो दो ऑप्शन पहले गलत हो गए। अब बातें होती है रीड और रीड्स में, ये दोनों में से सर कौन सा आंसर सही होने वाला है। तो देखिए आई है, फर्स्ट पर्सन का सिंगुलर नंबर है, फर्स्ट पर्सन का सिंगुलर नंबर है तो भाई साहब इसके साथ में सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए। अब देखिए रीड्स तो होगा नहीं। देखिए यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है कि आई के साथ में रीड्स क्यों नहीं आता, आई के साथ में रीड क्यों होता है। आप हमारे टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल पे या तो फिर यूट्यूब चैनल पे जाकर देख सकते हैं इससे रिगार्डिंग वीडियो, इससे रिलेटेड वीडियोज़ के बारे में कि आई के साथ में रीड क्यों आता है, मीन्स I के साथ में हमेशा प्लूरल वर्ब क्यों आता है। चलिए मूव करते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन की ओर। जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, he will dot dot you later. He will, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि विल अपने आप में एक मॉडल एक्जुलरीज होता है। ओके, विल अपने आप में एक मॉडल एक्जुलरीज होता है और मॉडल एक्जुलरीज के बाद में हमेशा आने वाला वर्ब भी वन होता है। तो ना तो यहाँ पे कॉल्ड आने वाला, ना तो यहाँ पे कॉल्स आने वाला, ना ही यहाँ पे कॉलिंग आने वाला है। तो सही जवाब क्या होगा हमारा? C is the right answer. चलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है fifth number question, I don't know who dot dot the chair. भाई मेरे को नहीं पता कि चेयर को किसने तोड़ा है, किसने तोड़ा है। अब ज़रा सोच सकते हैं कि अगर हम हम लोग यहाँ पे हु की बात करें, अगर हम लोग यहाँ पे हु की बात करें तो आप देख सकते हैं हु अपने आप में यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट करेगा, उस पर्सन को जिसके बारे में बात कर रहा है कि मैं उस बंदे को बिल्कुल भी नहीं जानता जिसने इसको चेयर को तोड़ा है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि सर तोड़ने वाला कौन है थोड़ी ना हमें पता है, तो हु अपने आप में सिंगुलर है या प्लूरल इस बात का भी नहीं पता, लेकिन तोड़ा है या तोड़ता है, आप कहेंगे सर तोड़ा है, यहाँ पे तो इन्फॉर्मेशन चाहिए और पास्ट का इन्फॉर्मेशन प्रेजेंट इंडेफिनिट तो कभी इन्फॉर्मेशन देता नहीं है सर। तो पास्ट का इन्फॉर्मे पास्ट इन्फॉर्मेशन देने के लिए हमेशा पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज किया जाता है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस के लिए हमें भी टू की ज़रूरत पड़ेगी, जबकि ये तो सर भी फाइव है, ये तो हमारा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। आप समझ सकते हैं कि हमारा क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे ये भी फाइव के तरीके से फंक्शन कर रहा है। दूसरा ब्रेक नहीं हो सकता क्योंकि भी वन के तरीके से फंक्शन कर रहा है, ब्रेकिंग भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे कॉन्टीन्यूस के तरीके से फंक्शन कर रहा है। यहाँ पे हमारा सही जवाब होगा ब्रॉक। तो चलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। We have all been dot dot about you. अब देखिए we have all been, भाई आप समझ सकते हैं हैव और बीन, हैव अपने आप में प्रेजेंट है, बीन अपने आप में परफेक्ट है, तो present perfect. Sir present perfect के बाद में हमें वर्ब खोज रहा है, तो आप खुद से सोच कर देखिए कि प्रेजेंट परफेक्ट के बाद में आने वाला वर्ब हमेशा कौन सा होता है। तो भाई बी बी फैमिली के बाद में आने वाला वर्ब हमेशा कॉन्टीन्यूअस फॉर्म का होता है। अगर कॉन्टीन्यूअस फॉर्म का है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे थिंकिंग सही होगा। अब कहिएगा ऐसा क्यों हुआ सर, तो भाई मेरे इसके लिए ना आप टेंस टॉपिक को ध्यान से पढ़ें, जो कल से मैं उसका वीडियोस एक एक करके पार्ट बाय पार्ट बहुत जल्द अपलोड करने वाला हूँ। तो चलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Someone dot dot taken my bag, someone dot dot taken my bag. ओ भाई साहब टेकन भी थ्री है सर। अगर आपको लगता है कि भी थ्री है तो इसके पहले आने वाला वर्ब जो होगा हमेशा बी फैमिली का, सॉरी हैव फैमिली का होगा, हैव फैमिली का होगा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि समवन के साथ में हैव आएगा या समवन के साथ में हैज़ आएगा। अब जाहिर सी बात है कि हैविंग तो आ नहीं सकता, इज़ तो आ नहीं सकता, तो या तो हैज़ आएगा या तो हैव आएगा, इन्हीं दोनों में से कोई एक होने वाला है।
क्या आपको पता है कि आपका बैग लेने वाला कौन है? बिल्कुल नहीं। तो जब आपको पता नहीं है तो भाई सब कोई भी हो सकता है। कोई का माने प्लूरल, अब कोई का मतलब अगर प्लूरल हो रहा है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगाइए ना सर, ये तो सिंगुलर है, ये भी गया, तो बचा हुआ हमारा answer A, means A is the right answer. आप समझ सकते हैं कि A is the right answer कैसे हुआ। चलिए मूव करते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Eighth question, those dot dot the type I like. Those dot dot the type I like, भाई आर नॉट, डोंट, वोंट या इजंट। आप सोच सकते हैं कि सर अगर यहाँ पे हम लोग डोंट का यूज करते हैं तो जाहिर सी बात है इसके बाद में आने वाला वर्ब चाहिए, जो तो यहाँ पे है नहीं। इजंट, इजंट के बाद में सर इज़ नॉट या आर नॉट, दो ऐसे वर्ब हैं। और एक यहाँ पे आया वॉन्ट, वॉन्ट के बाद में भी हमेशा भी फैमिली का यूज़ किया जाता है, मतलब कि वर्ब का यूज़ किया जाता है। आप समझ सकते हैं इस बात के बारे में कि सर यहाँ पे बी फैमिली तो है नहीं। आप ज़रा ये बात को सोचिए कि अगर यहाँ पे बी फैमिली नहीं है तो सर कौन सा वर्ब आएगा। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको, देखिए कैसा होगा। Those are not, those don't. Don't तो हो नहीं सकता सर, क्यों नहीं? क्योंकि इसके बाद में बी फैमिली चाहिए, सॉरी वर्ब चाहिए, और वर्ब तो इसके बाद में है नहीं। इसके बाद में वॉन्ट, वॉन्ट अपने आप में विल नॉट का एक शॉर्ट फॉर्म है, कॉम्प्रेस्ड फॉर्म है। इसके बाद में भी आने वाला वर्ब भी वन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे है नहीं। तो अब यहाँ पे दो ऑप्शन बचे हमारे पास में, एक इज़ नॉट और एक आर नॉट. अब आपको क्या लगता है दोज के साथ में इज़ नॉट आएगा या आर नॉट आएगा? समझ सकते हैं कि दोज मतलब बहुत सारे, बहुत सारे के साथ में इज़ सिंगुलर तो नहीं आ सकता सर, मीन्स इज़ इधर नॉट राइट आंसर. तो हमारा राइट आंसर क्या हुआ? A, are not. Those are not the right, sorry those are not the type I like. चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Ninth number question, James ask me dot dot him. अगर आप लोग थोड़ा बहुत भी नरेशन पढ़े होंगे तो आपको यहाँ से पता होगा कि देखिए आस्क के साथ में हमेशा टू का यूज़ किया जाता है, और टू एक पार्टिकल होता है और पार्टिकल अपने बाद में हमेशा भी वन का यूज़ करता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा भाई? टू ईमेल। चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The sun dot dot in the east, the sun dot dot in the east. तो क्या लगता है कि the sun rise, the sun rising, the sun rises या the sun is rise. Is rise तो हो नहीं सकता, राइजिंग हो नहीं सकता भाई, राइजेज और राइज इन दोनों में लड़ाइयाँ हैं। तो आप बताओ क्या हो सकता है सर? तो द राइज, सॉरी राइज तो हो नहीं सकता, तो सही answer C on, means the sun rises in the east, C is the right answer. चलिए मूव करते हैं हम लोग एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर, जो है it dot dot for three hours. अगर फोर थ्री आवर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा वर्ब है रेन, रेन मीन्स वर्षा होना। अब सोचिए कि अगर यहाँ पे वर्षा होने के बारे में बात कर रहा है तो आप बता सकते हैं कि भाई तीन घंटों तक वर्षा होता है, तीन घंटों तक वर्षा होता है मीन्स ये तो डेली का रूटीन हो गया, जो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आप समझ सकते हैं कि नेचुरल इवेंट है और ये बिल्कुल भी नहीं पॉसिबल है। तो इज़ रेन हो नहीं सकता सर, रेन्स हो नहीं सकता, हैव बीन रेनिंग और हैज़ बीन रेनिंग। अब देखिए इट के साथ में आने वाला वर्ड हमेशा सिंगुलर होता है, इसीलिए हैज़ बीन रेनिंग होगा यहाँ पे। चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
I don't know when this school was dot dot. देखिए I don't know, मुझे नहीं पता, व्हेन दिस स्कूल वाज, कि इस स्कूल का स्थापना कब हुआ था, या स्थापना कब हो रहा था, या ऐसा नहीं बोल सकते कि स्थापना कब होता है, बिल्कुल नहीं बोल सकते ऐसे। तो हम लोगों को ना सर इन्फॉर्मेशन चाहिए कि भाई कब हुआ था, कब हुआ था, तो इन्फॉर्मेशन देने के लिए हम लोगों के साथ में हमेशा आता है past indefinite tense. Past indefinite tense means V two, V two यहाँ पे आपको मिल सकता है बी में, means B the right answer. चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The company has dot dot the salary of all its employees. अब ज़रा सोच सकते हैं कि बढ़ा दिया है, हैज़ है भाई, हैज़ के बाद में आने वाला वर्ड हमेशा भी थ्री होता है। अगर भी थ्री होता तो राइज तो हो नहीं सकता सर, रोज़ हो नहीं सकता, बीन राइजिंग हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना सर परफेक्ट की तो बात ही नहीं है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? B, B is the right answer. चलिए मूव करते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन की ओर। My father dot dot my coat on a peg. देखिए यहाँ पे कहता ना मेरे पिताजी ने कोट को पेग पे टांग दिया है, टांग दिया है, हैंग, हैंग्ड, हैंग। आप समझ सकते हैं यहाँ पे हैंग होगा, हंग होगा या हैंग्ड होगा। देखिए sir, my father hanged my coat on a peg. Okay भाई, हैंग से ना कल आपको एक छोटा सा टॉपिक मैं बता दूंगा कि हैंग से किस तरीके से वीडियोस, सॉरी किस तरीके से क्वेश्चन अराइज किए जाते हैं। इस बात के ज़रा अच्छे ढंग से सोच रखिएगा कि हैंग एक काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड वर्ड हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी। चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। People often dot dot the tree for timber. भाई आप ऑफन से पता लगा सकते हैं कि ऑफन एक ऐसा वर्ड है जो हमेशा, हमेशा के लिए बात करता है, अक्सर के लिए बात करता है। तो अक्सर इसके बाद में आने वाला वर्ड हमेशा क्या होगा? इंडेफिनिट। इंडेफिनिट को भाई we one या वी फाइव के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। लेकिन यहाँ पे पीपल को देखें तो पीपल हमारा क्या है भाई, पीपल हमारा, पीपल देखने के बाद में आपको लगेगा कि सर ये तो पर्सन का, पर्सन, पर्सन का क्या है, प्लूरल फॉर्म है। पर्सन का प्लूरल फॉर्म है, मतलब ये पीपल तो अपने आप में प्लूरल वर्ड है, प्लूरल वर्ड है तो प्लूरल के साथ में प्लूरल हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए। तो यहाँ पे कट तो हो नहीं सकता, कट्स हो नहीं सकता, हैज़ कट्स हो नहीं सकता। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? Cut. People often cut the tree for timber. अगला मूव करते हैं सिक्सटी नंबर क्वेश्चन की ओर। He dot dot a unique sight in the forest. He dot dot a unique sight in the forest. देखिए इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इन्फॉर्मेशन देने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं? पास्ट इंडेफिनिट टेंस का। तो past indefinite tense means V two, V two saw is the right answer, means B is the right answer. यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होने वाला है? बी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Children had dot dot their hands to answer the questions. Okay guys move, देखिए यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं आप। देखिए क्या कहता है, कहता है कि चिल्ड्रेन Dot dot sorry children had dot dot their hands to answer the questions. मतलब बच्चे ने अपना हाथ उठाया आंसर करने को। रेज, रोज या रेज्ड। तो आप सही आंसर चूज कर सकते हैं कि सही आंसर हमारा क्या होगा। बच्चों ने हाथ उठाया था, हैड अपने आप में ऐसा वर्ड है जो अपने बाद में आने वाला वर्ब we थ्री के तरीके से यूज़ करेगा। वी थ्री क्या है भाई, तो हमारा ये रेज्ड, तो raised is the right answer, means B is the right answer. Move करते हैं एटीन्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। The gardener dot dot all varieties of flowers for making a bouquet. अब ज़रा समझ सकते हैं कि गार्डनर सभी प्रकार के फूलों को, सभी प्रकार के वैरायटी, फूलों के वैरायटी को एक जगह पर बॉकेट बनाने के लिए ना कर रखा है जमा। अब जमा कर रखा है तो आप समझ सकते हैं जमा कर रखा है, पास्ट इन्फॉर्मेशन बता रहा है। और पास्ट इन्फॉर्मेशन बता रहा है तो यहाँ पे तो हैड है नहीं भाई साहब कि हम लोग we three के बारे में सोचेंगे। इसलिए सोचिए कि सर यहाँ पे we to कौन हो सकता है, कलेक्ट तो कलेक्टेड, दूसरा कलेक्टेड, कलेक्ट, कलेक्टिंग। तो देखिए सही आंसर हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा और हमारा collect, C O double L E C T E D, collected. Okay, move करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो हमारा नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है। I dot dot cricket since morning. तो I was, I am, I have been, I have been playing, has been या हैव बीन। तो देखिए सिंस मॉर्निंग, सुबह से लेकर अभी तक, सुबह से लेकर अभी तक तो अपने आप में एक परफेक्ट हुआ एक्शन और अभी भी चल रहा है, मीन्स आगे कंटिन्यू भी है। तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस ढूंढिए। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस करने का मतलब है भाई मेरे कि सर वॉज प्लेइंग और एम प्लेइंग तो होगा नहीं, अगर ये दोनों नहीं होगा तो जाहिर सी बात है सी और डी में आंसर होने वाले हैं। तो आई के साथ में हमेशा आने वाला हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, have, means have been playing. चलिए ये हमारा हुआ राइट आंसर, 19 का हुआ D number right, sorry D the right answer. Twentieth number question, my brother arrived at the bus stand after the bus dot dot. देखिए अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे एक वर्ड आया है आफ्टर। आफ्टर के बाद में आने वाला वर्ड हमेशा क्या होता है भाई, आफ्टर के बाद में आने वाला वर्ड हमेशा भी थ्री परफेक्ट होता है। और परफेक्ट कब आता है भाई, जब उसके साथ में हेल्पिंग वर्ब है फैमिली का आता है। तो है फैमिली में से देखिए तो had departed mean C is the right answer. तो हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हुआ, सी is the right answer. तो भाई आज की सेशन यहीं पे एंड करते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियोस पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर कहिए, अपने दोस्तों से ज़रूर कहिए, इस सेशन को ज़रूर देखें और ऐसे ऐसे वीडियोज़ को फॉलो करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you five, thank you guys for watching.